अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपको coal, formation of coal, uses of coal and its constituents that is coke, coal tar and coal gas के बारे में बताया था। आज मैं आपको पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के बारे में बताऊंगा कि पेट्रोलियम और नेचुरल गैस जो हैं ये भी कोल की तरह ज़मीन के अंदर फॉर्म होते हैं, इनकी फॉर्मेशन होती है from the dead remains of organisms, इसलिए इनको भी आ, जो है फॉसिल फ्यूल्स कहते हैं। इसके अलावा मैं आपको uses of petroleum products and natural gas के बारे में भी आ, इस वीडियो में आगे बताऊंगा। So let us start. First of all, I would like to tell you about the formation of petroleum beneath the surface of earth. Dear students, आपको पता होना चाहिए कोल की तरह पेट्रोलियम को भी मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं बनने में। कोल डेड वेजिटेशन से बनता है और पेट्रोलियम डेड एनिमल्स से बनता है। It is also a very slow process as it takes millions of years in formation. जब सी एनिमल्स मरते हैं तो ये भी ज़मीन के अंदर दब जाते हैं। They also got buried under the surface of earth.
Due to high temperature, high pressure and absence of air, these dead creatures got transformed
into petroleum and natural gas. The uh, both the two, petroleum and natural gas, are therefore uh, fossil fuels like coal, and uh, coal is uh, called black diamond, and uh, due to the use of petroleum and its components, petroleum is known as black gold.
अब आपको समझ आया होगा कि पेट्रोलियम किस तरह बनता है from the dead bodies, dead remains of animals beneath the surface of earth. Dear students, petroleum को निकालने के लिए ऑयल वेल्स खोदे जाते हैं जहाँ पे पेट्रोलियम के ज़ख़ायर मौजूद होते रहे होते हैं, पेट्रोलियम के जो डिपॉजिट्स मौजूद होते हैं उसी जगह ऑयल वेल खोदे जाते हैं और एज क्रूड ऑयल पेट्रोलियम सबसे पहले ब्लैक कलर का थिक सब dark oily liquid with unpleasant odour और अनप्लेजेंट स्मेल जो है ये पेट्रोलियम निकलता है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि दुनिया का सबसे पहला ऑयल वेल यानी तेल का कुआं वो यूएसए में 1859 में खोदा गया था इन पेंसिल्वेनिया।
And in India it was drilled in Assam in 1867। Hindustan में 1867 में तेल का सबसे पहला कुआँ आसाम में खोदा गया था और आज भी हिंदुस्तान में आसाम, गुजरात, मुंबई और river basins of Godavari and Krishna में जो है पेट्रोलियम के ज़ख़ायर मौजूद हैं। वहाँ पे कुएँ हैं और वहाँ जो है तेल यानी पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल निकाला जाता है।
जब नेचुरल गैस और पेट्रोलियम निकाला जाता है, यहाँ पे तस्वीर में आप देख सकते हैं सबसे ऊपर गैस आता है। जब कुएँ खोद दिए जाते हैं तो गैस ऊपर आता है, गैस ऊपर से निकलता है, उसके बाद ऑयल आता है और पेट्रोलियम वहाँ से निकाला जाता है। हमें पता है कि ऑयल जो होता है ये पानी से लाइट होता है, हल्का होता है और ये पानी के साथ नहीं मिलता है, ये पानी के ऊपर आता है। यहाँ पे भी आ, जब आ, तेल निकाला जाता है पेट्रोलियम तो ऑयल अलग निकलता है, ऊपर आता है। उससे ऊपर आप देख सकते हैं जो गैस है नेचुरल गैस वो ऑयल से भी ऊपर आया है। और जब वेल से निकाला जाता है तो ऊपर से गैस आता है, उसके बाद ऑयल वहाँ से निकाला जाता। कच्चा तेल या क्रूड ऑयल समंदर से निकालने के बाद इसकी रिफाइनिंग की जाती है। रिफाइनिंग का मतलब होता है जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ पेट्रोलियम होते हैं जैसे petrol, diesel, kerosene, paraffin wax वगैरह, उनको अलग किया जाता है और ये आ, इस प्रोसेस को रिफाइनिंग बोलते हैं। और ये ऑयल रिफाइनरीज में या पेट्रोलियम रिफाइनरीज में की जाती है। रिफाइनिंग ऑफ क्रूड ऑयल आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह होती है। जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ पेट्रोलियम होते हैं, पेट्रोल, केरोसिन, डीजल वगैरह, इनको बॉयल किया जाता है। अप टू बॉइलिंग पॉइंट जो है टेम्परेचर दिया जाता है। जिन कॉन्स्टिट्यूएंट्स का लो बॉइलिंग पॉइंट है वो ऊपर आते हैं और सेपरेट होते हैं, और जिन कॉन्स्टिट्यूएंट्स का बॉइलिंग पॉइंट हाई है वो नीचे रह जाते हैं। और नीचे हम आ, देखते हैं कि लास्ट पे जो है रेजिड्यू रहता है और इससे भी पैराफिन वैक्स और विटामिन निकलता है। और पेट्रोलियम का हर एक प्रोडक्ट, चाहे पेट्रोल है, डीजल है, एलपीजी है, केरोसिन है, या लास्ट पे रेजिड्यू से जो निकलता है उससे पैराफिन वैक्स और वो कैंडल और ऑइंटमेंट्स बनाने में आ, लगता है। और इसके अलावा जो विटामिन है वो सरफेसिंग ऑफ रोड्स में इस्तेमाल होता है। क्योंकि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का मार्केट में जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है, ये बहुत सारे कामों में इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड कहते हैं।
Dear students, in the end we will try to know about some important uses of petroleum products and natural gas. Dear students, आपने जनरेटर देखा होगा, आपने घर में भी इस्तेमाल किया होगा। इसमें कौन सा फ्यूल इस्तेमाल होता है, क्या आपको पता है? हाँ, अगर आपको पता नहीं है तो इसमें आ, पेट्रोल भी इस्तेमाल होता है, केरोसिन ऑयल भी इस्तेमाल होता है और डीज़ल भी। कोई जनरेटर पेट्रोल पे चलता है, कोई डीज़ल पे चलता है और कोई आ, जो है केरोसिन ऑयल पे चलता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि petrol, diesel and kerosene oil is used as fuel in generators. So ये हो गया पहला यूज़। जो बड़ी गाड़ियाँ हैं, ट्रक्स, बसेस या ट्रैक्टर्स, उनमें एज फ्यूल जो है वो डीज़ल इस्तेमाल होता है और वो जितनी भी बड़ी गाड़ियाँ हैं वो डीज़ल पे चलती हैं। और जो लाइट मोटर व्हीकल्स हैं, मारुति है या मोटर बाइक्स हैं, ये पेट्रोल पे चलती हैं। और इसके अलावा केरोसिन यानी मिट्टी का तेल जो है उसका इस्तेमाल हमारे घरों में एज़ फ्यूल पहले से किया जाता था। जो ऑयल लैंप्स थे या लैंटर्न जो थे वो भी मिट्टी के तेल पे या जिसको हम इंग्लिश में केरोसिन ऑयल कहते हैं उस पे चलते थे। अब मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट फ्यूल के बारे में बताना चाहूँगा जिसको सीएनजी या कंप्रेस्ड नेचुरल गैस कहते हैं। तो ये आ, जो है इजीली ट्रांसपोर्ट किया जाता है घरों तक। इसके अलावा ये पावर जनरेशन में काम आता है और ये फ्यूल जो है ये व्हीकल्स भी बहुत सारी गाड़ियाँ इस पे चलती हैं और पाइपलाइन्स के ज़रिए से ये घरों तक पहुंचता है। इंडिया के आ, कुछ स्टेट्स में जैसे गुजरात है, दिल्ली है या किसी और जगह। और ये बिल्कुल लेस पोल्यूटिंग फ्यूल है और ये क्लीन फ्यूल इसको कहते हैं। और इसके <clears throat> इस्तेमाल से आ, कोई ज़रा सी भी आलूदगी माहौल में नहीं फैलती है और ये इसका जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो बहुत हाई है। इसलिए जो है सीएनजी का इस्तेमाल आज शहर बड़े बड़े शहरों में किया जाता है क्योंकि इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं।
डियर स्टूडेंट्स, इसके अलावा भी कुछ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं जिनके यूज़ के बारे में आपकी साइंस की टेक्स्ट बुक पे पेज नंबर 18 पे दिया गया है। आई होप कि आप वहाँ पे भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और उनके यूज़ को देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।